नमस्कार, और एक बार आप सभी लोगों का फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने ही चैनल Wasty Besty पर। आप में से काफ़ी सारे लोगों ने कई बार पूछा हुआ है कि मैं अपने पौधों के लिए मिट्टी कैसे बनाती हूँ, क्योंकि इनिशियल लेवल पे जब भी हम कोई काम शुरू करते हैं तो इस तरह की छोटी-छोटी सी बातें भी हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती हैं। तो उन लोगों के लिए जानना भी ज़रूरी हो जाता है जो पहली बार गार्डनिंग कर रहे हैं। वही आज हम लोग बनाएंगे। हाँ, मिट्टी हमारी उन्नीस बीस सब चलती है। सबसे जो ज़्यादा ज़रूरी हमारा एक कदम होता है वो होता है हमारा पानी का मैनेजमेंट, क्योंकि बहुत केसेस में आपने सुना होगा कि पानी की कमी से हमारे पौधे बहुत कम मरते हैं। ज़्यादातर केसेस में हमारे पौधे जब मरते हैं तो पानी की अधिकता की वजह से ही मरते हैं। वही आज देखते हैं कि हम लोग अपनी मिट्टी में क्या-क्या मिला है और कैसे मैनेज करें इस सर्दियों के पौधों के लिए एक बेहतरीन सी मिट्टी बनाने के लिए। तो देखिए, सबसे पहले तो हमें ज़रूरत पड़ेगी अपनी इस मिट्टी की, जो भी आपकी नॉर्मल सी गार्डन सॉइल है। एक हिस्सा आप वो लेंगे, जितनी मिट्टी आपको बनानी है तो उसका करीब वन थर्ड हिस्सा आप लेंगे इस मिट्टी का। अब इस मिट्टी में हमें कुछ और भी मिलाना है, तो देखिए ये हम लोग मिलाएंगे बालू, थोड़ा मोटे साइज का है बालू जो कंस्ट्रक्शन में यूज होता है। इस मिट्टी में हम लोग कोकोपीट नहीं बन मिलाएंगे, क्योंकि हम लोग बना रहे हैं अपने विंटर्स के पौधों के लिए, तो कोकोपीट पानी बहुत होल्ड करता है। विंटर्स में ज़्यादातर केसेस में ऐसे होता है कि पानी हमारा जड़ों से सूख नहीं पाया तो कई बार पौधे हमारे मर जाते हैं। जितनी हमने मिट्टी ली उतनी ही हम लोग लेंगे बालू, और उतनी ही मात्रा में आप जो भी खाद यूज करते हैं, गोबर की खाद यूज करते हैं, किचन वेस्ट से बनी यूज करते हैं, जो भी यूज करते हैं वो लेंगे। तीनों की बराबर बराबर मात्रा हो गई। अब ये देखिए, ये लिया हुआ मैंने अपना बनाना पील फर्टिलाइजर। इसकी जगह आप वर्मी कंपोस्ट भी ले सकते हैं, पर अभी मेरे पास वर्मी कंपोस्ट नहीं था तो मैं इसमें मिलाऊंगी लगभग दस परसेंट ये बनाना पील फर्टिलाइजर और लगभग आठ से दस परसेंट ही ये है हमारी नीम की खली। नीम की खली का भी हमारी मिट्टी में एक अहम रोल होता है, क्योंकि ये बहुत हमारा बेहतरीन फंगिसाइड, पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड तीनों का काम करता है। तो नीम खली आप इसमें ज़रूर मिलाएं और बस आप इन सबों को हम मिला लेंगे और ये कि बेहतरीन सी हमारी मिट्टी बनके हो जाएगी तैयार। ध्यान रखें कि विंटर्स के लिए आप बना रहे हैं तो आप कोशिश करें कि इसमें कोकोपीट ना मिलाएं, क्योंकि शुरुआती दौर में जब हम गार्डनिंग करते हैं तो काफ़ी सारी छोटी मोटी सी ये मुश्किलें आती हैं, क्योंकि बहुत हमें आइडिया नहीं रहता है कि हम इसमें कितना पानी डालें, कोकोपीट की वजह से इसमें पानी ज़्यादा होल्ड होगा या नहीं होल्ड होगा, ये बहुत सारे कन्फ्यूजन होते हैं। तो सर्दियों के लिए अगर आप मिट्टी बना रहे हैं तो इसमें कोकोपीट बिल्कुल मत मिलाएं, सिर्फ बालू मिलाएं। इससे क्या होगा, मिट्टी आपकी पोरस रहेगी और इसमें पानी इतना ज़्यादा होल्ड नहीं रहेगा कि आपके पौधों की जड़ें सड़ें या गलें। बस हमारी बेहतरीन सी मिट्टी हो गई तैयार। अब ये हमारे सर्दी के जो भी हमारे फ्लावर्स के हैं, ढेरों फ्लावर्स के जो हमारे प्लांट्स हैं, उन सब के लिए मिट्टी हमारी बेहतरीन तरीके से काम करेगी। भर लेंगे हम लोग अपने अपने गमलों में और लगा लेंगे ढेर सारे रंग बिरंगे पौधे। तो उम्मीद है कि जो हमारे कुछ भाई बहन हैं शुरुआती दौर की गार्डनिंग कर रहे हैं, तो इस तरह से मिट्टी बनाने में उनको कुछ मदद मिलेगी और इसी तरह से वो लोग अपनी भी मिट्टी बनाएंगे। वीडियो पसंद आए हो तो लास्ट में वही कहूँगी जैसे हर वीडियो में कहती हूँ कि प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बस जुड़े रहें मेरे साथ, एंजॉय करें अपनी गार्डनिंग को। जल्दी मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।